हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 9 का चैप्टर नंबर 8, जिसका नाम है Trigonometry. हम इसका Problem Set 8 आज सॉल्व करेंगे। इसके दो प्रैक्टिस सेट है, Practice Set 8.1 and Practice Set 8.2। उसके वीडियोस मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो Problem Set 8 करने के पहले वो वीडियो जरूर देख लें, ताकि आपको Problem Set 8 भी समझ में आ जाए। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम ऐसे ही सारे प्रैक्टिस सेट के डिटेल्ड सॉल्यूशंस के वीडियोस अपलोड करते रहेंगे। चलो शुरू करते हैं Problem Set 8। Problem Set 8 का फर्स्ट क्वेश्चन है, choose the correct alternative answer for following multiple choice questions. एक क्वेश्चन दिया है और चार ऑप्शंस दिए हैं, आपको चार ऑप्शंस में से सही ऑप्शन चूज करना है। क्या पूछा है, which of the following statements is true, इसमें से क्या सही है। आप देखेंगे तो साइन और कॉस का रिश्ता पूछा है और रिश्ते में एंगल्स देखो क्या दिख रहे हैं, थीटा 90 माइनस थीटा हर जगह। तो थीटा और 90 माइनस थीटा के एंगल्स में क्या रिश्ता है वो वाला कॉन्सेप्ट मैं आपको पहले सिखा देता हूं। अगर आप ये ट्रायंगल कंसीडर करेंगे, राइट एंगल ट्रायंगल, जो हम लास्ट दो प्रैक्टिस सेट से सेम राइट एंगल ले रहे हैं, ट्रायंगल पी क्यू आर, जिसमें ये वाला एंगल 90 डिग्री है और ये वाला एंगल थीटा है। अगर मुझे ये 90 पता है और ये थीटा पता है तो ये एंगल क्या आएगा? अगर आपने सेवेंथ एट्थ में ध्यान दिया होगा तो आपको ऐसे ही आ जाएगा, लेकिन अगर नहीं ध्यान दिया है, जो मैं जानता हूं नहीं दिया है, तो मैं आपको बताता हूं कि क्या आएगा। अब मुझे एंगल पी फाइंड करना है। मुझे पता है कि मैं angle P, angle Q and angle R को ऐड करूंगा तो टोटल सम क्या आना चाहिए, 500 डिग्रीज। सम क्या आएगा जल्दी से बताओ, 180 डिग्रीज, राइट। ट्रायंगल के सारे एंगल्स का सम हमेशा 180 डिग्री होता है, कैसा भी ट्रायंगल हो हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मैं ऐसा लिख सकता हूं कि angle P plus angle Q plus angle R will be equal to 180 degree. ये तो प्रॉपर्टी है, हमको पता है। अब मुझे एंगल P क्या है वो तो नहीं पता, मुझे फाइंड करना है, तो मैं एंगल P को ऐसे ही लिख देता हूं, ठीक है। एंगल Q क्या है, एंगल Q ये ऐसा बना दूं क्या, यहाँ पे ऐसा मेजर लिखना है, ये मेजर कितना है इसका 90 डिग्री, ऐसा मतलब 90 डिग्री होता है ना, तो इसको लिख दिया यहाँ पे 90 डिग्री प्लस एंगल R कितना है, एंगल R को हमने लिया है थीटा, तो यहाँ पे आ गया थीटा इक्वल टू 180 डिग्री। मुझे चाहिए एंगल P का वैल्यू, तो मैंने एंगल P को ऐसे ही रखा, बाकी सबको उस तरफ फेंक दिया। तो ये 90 यहाँ पे प्लस है, वहां जाके क्या बन जाएगा माइनस, तो मैं लिख दूंगा 180 डिग्री माइनस 90 डिग्री, ठीक है। ये 90 डिग्री प्लस था, वहां जाके माइनस हुआ। ये थीटा भी यहाँ पे प्लस है, उस तरफ जाएगा तो क्या बन जाएगा बीटा, नहीं प्लस थीटा है तो इक्वल टू को क्रॉस करेगा तो पेनल्टी देगा, प्लस से माइनस बन जाएगा, तो मुझे क्या मिलेगा, therefore angle P is equal to, ये 180 माइनस 90 कितना होता है, 180 माइनस 90 मुझे मिलेगा 90 डिग्रीज, और ये माइनस थीटा तो ऐसे ही आ जाएगा। तो मुझे एंगल P का वैल्यू क्या मिल गया, 90 माइनस थीटा। अब इसमें और दिमाग मत लगाओ कि और छोटा वैल्यू आएगा, जो ये वैल्यू है ना वो थीटा है, अगर मुझे थीटा पता है तो ये P क्या है, 90 माइनस थीटा, तो माइनस करके मुझे एंगल P भी मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि एंगल P जो है वो है 90 माइनस थीटा। ठीक है, आया समझ में? ये रिश्ता है थीटा और ये वाले एंगल के बीच में। ठीक है, कोई भी राइट एंगल ट्रायंगल ले ले, हम कोई भी राइट एंगल ट्रायंगल में अगर ये 90 है, ये थीटा है, तो ये 90 माइनस थीटा होगा। ठीक है, तो ये याद रखना है, ये वाला एक्सप्लेनेशन मैं इरेज कर रहा हूँ, और ये 90 माइनस थीटा और थीटा के बीच का हम रिश्ता निकालते हैं। तो हम लोग SOHCAHTOA यूज करके sine theta, cos theta and tan theta निकालेंगे, ये वाले एंगल के रेशियोज। तो साइन थीटा क्या होता है, देखो sine opposite upon hypotenuse, cos होता है adjacent upon hypotenuse and tan theta होता है टोआ ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। अभी थीटा के लिए ऑपोजिट कौन है, देखो यहाँ पे मैंने ओ मार्क किया है, ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो आ जाएगा P Q upon P R. वैसे ही एडजेसेंट कौन है, थीटा के एडजेसेंट वाला मतलब ये वाला side Q R and hypotenuse तो है पी आर, तो कॉस थीटा आ जाएगा Q R upon P R. And tan theta क्या है, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट, तो ऑपोजिट क्या है, ऑपोजिट ये है पी क्यू एंड एडजेसेंट है क्यू आर, तो आ जाएगा P Q upon Q R. तो ये मुझे मिल गए sine theta, cos theta, tan theta. अब बच्चों जो ये एंगल पी है ना, ये एंगल पी का नाम भले 90 माइनस थीटा है, बट वो भी तो एक एंगल है ना। तो अगर मुझे उसका रेशियो निकालना है, इसको देख के डरो मत। सपोज मैं लिखता हूँ एंगल पी का रेशियो, ठीक है, तो मैं अगर sine P, cos P, tan P लिखता हूँ, तो यहाँ पे मैं ये एंगल जो है sine P, cos P, tan P तीनों का निकाल रहा हूँ। फॉर्मूला सेम होगा ना, साइन के लिए ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज, कॉस का adjacent upon hypotenuse and tan का ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट, तो तीनों यहाँ पे लिख दिया। अब पी के लिए ऑपोजिट और एडजेसेंट अलग होंगे ना, तो ये पी वाला जो एंगल है उसके लिए ऑपोजिट कौन है, क्यू आर एंड हाइपोटेन्यूज तो पी आर ही होगा बिकॉज हाइपोटेन्यूज 90 डिग्री के सामने वाला होता है, तो मुझे मिलेगा Q R upon P R. तो यहाँ पे मैंने लिख दिया equal to Q R upon P R. फिर कॉस पी है एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेन्यूज, अब ये पी के लिए एडजेसेंट कौन है, ये वाला तो नहीं है बिकॉज ये तो हाइपोटेन्यूज है, एडजेसेंट साइड ये वाला है पी क्यू और हाइपोटेन्यूज तो पी आर ही है, तो मुझे मिलेगा equal to P Q upon P R. उसके बाद हमें चाहिए tan P, opposite upon adjacent, angle P ये रहा, उसके ऑपोजिट ये है क्यू आर एंड एडजेसेंट है पी क्यू, तो मैंने लिख दिया equal to Q R upon P Q. अब मैंने जो पी लिखा था ना बच्चों, इसलिए लिखा था ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। एंगल पी का वैल्यू 90 माइनस थीटा है, मैं पहले से 90 माइनस थीटा लिखता तो आपको डर लगता।
P लिखो या 90 माइनस थीटा लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उसका वैल्यू 90 माइनस थीटा है। तो ये P के जगह पे इरेज करके मैं 90 माइनस थीटा लिख रहा हूँ। अब यहाँ पे देखो साइन थीटा का वैल्यू है P Q upon P R, और यहाँ पे P Q upon P R कहाँ पे आ रहा है देखो, कॉस 90 माइनस थीटा। दोनों का value sine theta and cos 90 minus theta का value P Q upon P R है। तो मैं बोल सकता हूँ ना, अगर दोनों का value P Q upon P R तो दोनों इक्वल है, तो sine theta will be equal to cos 90 minus theta. तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ फ्रॉम कौन सा कौन सा इक्वेशन है, 1 and 5, from 1 and 5 sine theta is equal to cos of 90 minus theta. ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, मतलब अगर मैं थीटा का वैल्यू लूं 20 डिग्री, ठीक है, let theta equal to 20 degree, ये ऐसे ही एग्जांपल दे रहा हूं एक्सप्लेन करने के लिए। तो क्या आ जाएगा मुझे, sine 20 degree will be equal to cos of 90 minus 20, which will be equal to cos of 90 minus 20 आ जाएगा 70 डिग्रीज। तो साइन 20 डिग्रीज का वैल्यू हमेशा कॉस 70 को इक्वल होगा। आप थीटा पे कोई भी वैल्यू डालो वो हमेशा ट्रू होगा, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पे थीटा को कोई वैल्यू नहीं लिया हुआ है। तो sine theta will always be equal to cos 90 minus theta. ये एग्जाम्पल समझ में आया? ऐसे आप थीटा 40 लो, 50 लो, 72 लो, कुछ भी लो, ठीक है। नेक्स्ट एक और देखते हैं। अब कॉस थीटा का वैल्यू है Q R upon P R. यहाँ पे देखो Q R upon P R यहाँ पे भी है, तो Q R upon P R तो साइन 90 माइनस थीटा है, तो cos theta and sine 90 minus theta भी इक्वल आ जाएगा बिकॉज दोनों का value Q R upon P R है। तो क्या लिख सकते हैं, from 2 and 4 cos theta is equal to sine 90 minus theta. आ गया समझ में? तो थीटा का कोई भी वैल्यू लें, cos theta will be equal to sine of 90 minus theta. ये प्रॉपर्टी हम बहुत जगह यूज करेंगे। अब देखो tan थीटा और tan 90 माइनस थीटा को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या मिलेगा, मल्टीप्लाई करने के लिए उनका वैल्यूज डालना पड़ेगा। tan थीटा का वैल्यू है P Q upon Q R, तो यहाँ पे लिख दो P Q upon Q R multiplied by tan 90 minus theta का वैल्यू देखो क्या है यहाँ पे, Q R upon P Q. अब देखो पी क्यू और P Q cut and Q R and Q R cut, क्या बचा, टोटल बचा 1। मतलब tan theta into tan 90 minus theta, कभी भी कोई भी एंगल के लिए मल्टीप्लाई करेंगे तो हमेशा आंसर 1 आएगा। आया समझ में? तो ये इरेज कर रहा हूं मैं और सीधा 1 लिख रहा हूं आपको याद करने के लिए। समझ में आया कैसे निकाला हमने? Tan theta into tan 90 minus theta किया और कैलकुलेट करके 1 आ रहा है, तो वो हमेशा 1 आएगा बिकॉज थीटा का हमने कोई वैल्यू नहीं लिया, थीटा तो कुछ भी हो सकता है। ओके, तो ये तीन नए फॉर्मूले हमको याद करने हैं। इनका डेरिवेशन हमने अभी किया, कैसे आता है मैंने आपको बता दिया। Sine theta is equal to cos of 90 minus theta, cos theta is equal to sine of 90 minus theta and tan theta into tan 90 minus theta equal to 1। 10-15 बार ये लिख लो क्योंकि ये बहुत काम आने वाला है। और आपको डेरिवेशन भी आता है, मैंने डेरिवेशन भी सिखाया ना, यही ट्रायंगल में हमने रेशियोज निकाल के कैलकुलेट किया, ठीक है। कभी भूल गए गलती से तो डेरिवेशन कर सकते हो, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, छोटा सा डेरिवेशन है, लेकिन याद तो कर ही लो, ठीक है। तो ये वैल्यू यूज करके हम लोग Problem Set 8 शुरू करते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया था, which of the following statements is true. Sine theta equal to cos 90 minus theta. अभी हमने सीखा sine theta equal to cos 90 minus theta true है ना, हमने अभी डिराइव किया था, तो मतलब फर्स्ट वाला तो ट्रू है, A. Cos theta is equal to tan 90 minus theta, cos theta is sine 90 minus theta, tan होता है क्या? नहीं, तो बी वाला राइट नहीं है। Sine theta equal to tan 90 minus theta बिल्कुल भी नहीं, sine theta is cos 90 minus theta, तो ये भी नहीं। Tan theta is equal to tan 90 minus theta बिल्कुल नहीं, because tan theta into tan 90 minus theta is 1। तो इसमें सिर्फ ये ए वाला ट्रू है, ठीक है, क्योंकि अभी हमने ये प्रॉपर्टीज स्टडी की। आया समझ में? ये तीन फॉर्मूले आपको रटने हैं अच्छे से, और आपको डेरिवेशन भी आता है, गलती से अगर आप भूल गए तो आप डिराइव कर लेना एग्जाम में। ओके, चलो नेक्स्ट करते हैं। तो इसमें सेकंड क्वेश्चन दिया है, which of the following is the value of sine 90 degree. अब मैंने आपको बताया था इंडिविजुअल वैल्यूज याद करना थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन टेबल बनाना बहुत ईजी था। तो यहाँ पे टेबल बना देते हैं। तो ऐसे टेबल बना देते हैं, साइन कॉस टैन, और यहाँ पे एंगल्स आते थे 0 degrees, 30 degrees, 45 degrees, 60 degrees and 90 degrees. कैसे बनाते थे? यहाँ पे लिखते थे 0 से शुरू करते थे 1, फिर 1 0, फिर 0 नॉट डिफाइंड। याद है इसने क्या पूछा है? साइन 90 डिग्री, साइन 90 डिग्री मतलब ये वाला वैल्यू ऑलरेडी हमको पता है 1 है, आगे का टेबल बनाने की जरूरत है क्या? नहीं है तो मत बनाओ। तो यहाँ पे साइन 90 डिग्री का वैल्यू है 1, ठीक है। अगर आपको चाहिए तो मैं आपको फिर से बना के देता हूँ। कैसे बनाते थे ये? यहाँ पे लिखते थे 1 1 रूट थ्री, फिर यहाँ पे लिखते थे 2 रूट टू, फिर 2। कॉस में उल्टा लिखते थे, यहाँ पे आ जाएगा root three by two, one by root two and one by two. उल्टा मतलब वैल्यूज ऐसे जा रही है साइन में, कॉस में देखो यहाँ से इधर 0 है तो इधर 0 आएगा, फिर इधर हाफ है तो इधर हाफ आएगा, इधर वन बाई रूट टू है तो इधर वन बाई रूट टू आएगा, इधर रूट थ्री बाई टू है तो इधर रूट थ्री बाई टू आएगा, इधर 1 इधर 1, उल्टा, ठीक है। और टैन में ये दोनों का रेशियो लेते थे, इसका रेशियो 2 2 कट क्या आ जाएगा वन अपॉन रूट थ्री। फिर यहाँ पे इसका और इसका रेशियो लूंगा, सेम चीज अपॉन सेम चीज, आंसर क्या आएगा 1, one by root two, one by root two दोनों कैंसिल हो जाएगा। फिर रूट थ्री अपॉन टू इससे डिवाइड करूंगा तो क्या मिलेगा 2 2 cut, root three upon one which is root three.
ये टेबल बहुत बार बनाओ ताकि 10 से 15 सेकंड में आपका पूरा टेबल बन जाए, ठीक है। तो ये सेकंड क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। वीडियो पॉज करके देख लो एक बार, आ गया समझ में? चलो नेक्स्ट करते हैं। थर्ड क्वेश्चन में देखो क्या पूछा है, two tan forty five degrees plus cos forty five degrees minus sine forty five degrees, इसका वैल्यू निकालना है। अब फिर से टेबल लगेगा बिकॉज ये सारी वैल्यूज हम लोगों को इंडिविजुअली याद नहीं है। मुझे याद है क्योंकि मैं इतने सालों से यूज कर रहा हूँ, लेकिन आपने अभी जस्ट शुरू किया है इसलिए आपको याद नहीं है। लेकिन आप ये पंद्रह बीस सम में यूज करेंगे ना, उसके बाद आपको भी इंडिविजुअल वैल्यूज याद हो जाएंगी, रट्टा मारने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो इसका टेबल बना लेते हैं। तो यहाँ पे टेबल बना लिया है, tan forty फाइव डिग्रीज, देखो वैल्यू यहाँ पे वन है, tan है ना, tan forty फाइव, फिर cos forty five one by root two and sine forty five भी देखो यहाँ पे वन बाई रूट टू। तो यहाँ पे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, टू tan forty five degree मतलब two into tan forty five, tan forty five है वन, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया वन। फिर cos forty five degree, cos forty five degree है वन बाई रूट टू, तो यहाँ पे लिख दिया one upon root two. Sine forty five degree है वन बाई रूट टू, तो यहाँ पे लिख दिया वन अपॉन रूट टू। सिर्फ वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दिया, ठीक है, साइन वैसी की वैसी आ रही है। अब देखो यहाँ पे ये दोनों तो कट हो गए, one by root two plus one by root two minus, देखो यहाँ पे प्लस और माइनस है ना, क्या बचा सिर्फ two into one, two into one क्या होता है, टू इंटू वन होता है टू। तो इसका आंसर क्या आ गया, देखो ऑप्शन नंबर सी टू। आया समझ में? सिंपल है ना, सिर्फ ये टेबल आता हो तो आप ये दो क्वेश्चंस, ये वाला और इसके पहले वाला ऐसे ही कर लेते। ओके, वीडियो पॉज करके देख लो। नेक्स्ट करते हैं, फोर्थ क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। बहुत दिमाग मत लगाना कि 28 और 62 को टेबल में कट करने लग गए, टू फोर्टीन जार और टू थर्टी वन जार, ऐसे नहीं होता कट। ये Trigonometry कॉस 28 पूरी एक चीज़ है, अलग अलग नहीं है। कॉस और 28 अलग अलग नहीं है, साइन और 62 अलग अलग नहीं है, ये दोनों साथ में है, ठीक है। तो आप कट नहीं कर सकते डायरेक्टली ऐसा, और देख के डरना भी नहीं है बच्चों। कोई भी नई चीज़ देखेंगे तो थोड़ा टाइम तो लगता है ना। जैसे आप पबजी खेलना शुरू किए थे तो तुरंत चैंपियन बन गए थे क्या? थोड़ा टाइम लगा था ना समझने में कि गेम के कंट्रोल्स क्या है, फिर तो आप चैंपियन बन गए। वैसे ही Trigonometry में भी पहले आपको रूल्स समझने, रूल्स आप समझ गए, कंट्रोल कैसे करते हैं, हर एक रेशियो समझ गए, तो, तो आप फिर चैंपियन बनने ही वाले हैं। बट रूल्स समझने के लिए पहले प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जैसे आपने पबजी प्रैक्टिस किया, ये भी प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पे cos 28 upon sine 62 degrees देख के डर लगता है, लेकिन इसका आंसर देखो क्या आ रहा है, नंबर्स में ही है ना। अगर आंसर नंबर में आ रहा है मतलब इसका कुछ तो वैल्यू आएगा और कट होके हमें ये मिलने वाला है, करेक्ट। कुछ कट होके वैल्यू आया तो ही आंसर टू माइनस वन जीरो या वन आ सकता है। पर हमको ऐसा कुछ पता है क्या जो कॉस और साइन को रिलेट करता है? मैंने जस्ट अभी थोड़ी देर पहले आपको रिलेशन सिखाया था, क्या था याद करो, ये रिश्ता सिखाया था मैंने आपको, sine theta is equal to cos ninety minus theta, cos theta is equal to sine ninety minus theta. ये यूज करके ये कॉस 28 को मैं साइन में बदल सकता हूं क्या?
बदल सकता हूँ ना फॉर्मूला देख के, तो ये बाकी सब इरेज कर रहा हूँ, सिर्फ ये रख रहा हूँ यहाँ पे। तो हमें पता है कि cos theta is sine 90 minus theta, तो अगर मुझे कॉस थीटा का वैल्यू क्या देखो यहाँ पे 28 डिग्री, तो अगर मैंने थीटा के यहाँ पे 28 डिग्री यहाँ पे डाला तो यहाँ पे भी थीटा की जगह पे 28 डालना पड़ेगा, थीटा तो एक ही है ना। 90 माइनस 28 सॉल्व करो, 90 माइनस 28 आपको आएगा 62 डिग्रीज। ओके, तो कॉस 28 डिग्रीज की वैल्यू आ गई साइन 62 डिग्रीज। ये यूज करते हैं। तो क्वेश्चन पूछा था cos 28 अपॉन साइन 62, इसमें कॉस 28 के जगह पे मैं लिख दूंगा साइन 62, तो क्या मिलेगा मुझे यहाँ पे कॉस 28 के जगह पे मैंने लिख दिया साइन 62, और नीचे तो क्या था, नीचे देखो साइन 62 ही है, ये वैल्यू सिर्फ रिप्लेस किया है, तो नीचे आ गया साइन 62 का साइन 62। अब दोनों कट हो रहा है ना, सेम है वैल्यू, देखो कट होके 1, पूरा वैल्यू कट कर रहा हूं। देखो बच्चों, एक साइन साइन कट नहीं किया, ऐसा नहीं कि सिर्फ साइन साइन कट किया, 62 62 अलग से कट किया, ऐसे नहीं कर सकते आप, ये पूरा वैल्यू कट कर सकते हो एक साथ, ठीक है। तो ये कट किया तो आंसर आया one upon one which is nothing but 1, तो मुझे ऑप्शन डी आ गया आंसर। वीडियो पॉज करके एक बार देख लो, बहुत ही ईजी है। ये वाला प्रॉपर्टी अभी मैंने जब वीडियो शुरू किया तब आपको सिखाया था। Problem Set 8 का सेकंड क्वेश्चन है, in right angle triangle T S U, यहाँ पे टी एस यू दिया हुआ है, T S is equal to 5, ये वाला जो लेंथ है टी एस वो 5 दिया हुआ है, तो यहाँ पे मैंने 5 लिख दिया। फिर एंगल एस इज 90 डिग्री, वो तो ऑलरेडी मार्क किया हुआ है। S U equal to 12, तो ये एस यू सू 12 है। Then find sine t, cos t, tan t. Similarly find sine u, cos u, tan u. तो इसका और इसका Trigonometric Ratios पूछा है। अब मेरे पास दो साइड्स है, ठीक है। Trigonometric Ratios के लिए मुझे हाइपोटेन्यूज तो लगने ही वाला है, बिकॉज देखो साइन पूछा हुआ है, तो मैं हाइपोटेन्यूज अगर निकाल लूं तो मेरा काम तो हो गया, तीनों साइड पता है, तो मैं कोई भी Trigonometric Ratios निकाल सकता हूँ। तो ये 5 और 12 पे पाइथागोरस लगा के मैं टीयू निकाल सकता हूँ, ठीक है। फिर साइड आ गई टीयू, तो मेरा काम हो गया। चलो सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे लिख दिया T U square is equal to T S square plus S U square by Pythagoras theorem. Value substitute करो, टी एस का वैल्यू क्या दिया है यहाँ पे, टी एस दिया है 5 एंड एस यू दिया है 12, तो यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दिया 5 square plus 12 square, 5 square होता है 25, 12 स्क्वायर होता है 144, 12 इंटू 12, 144 प्लस 25 हो जाएगा 169। 169 को मैं लिख सकता हूँ 13 स्क्वायर, बिकॉज 13 13 जा 169 होता है। Therefore T U square is 13 square. Compare करो, स्क्वायर स्क्वायर, टी यू के जगह पे 13, तो मुझे टी यू क्या मिल गया, मुझे मिल गया टी यू इक्वल टू 13।
अब आपके पास तीनों साइड्स हैं, टी एस फाइव, फिर S U twelve and T U thirteen. आपको क्या फाइंड करना है? साइन टी। साइन टी मतलब ये वाला एंगल, अपोजिट क्या आएगा और हाइपोटेन्यूज क्या आएगा, वो देख के आपको ये पूरा सॉल्व कर देना है। सिंपल है, खुद से ट्राई करेंगे। वीडियो पॉज करो, खुद से ट्राई करो, फिर देखो मैंने जो किया उससे कंपेयर करो। SOHCAHTOA यूज करके हम लोग ये तीन रेशियोज निकाल सकते हैं, साइन कॉस टैन। साइन क्या आएगा? अपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज, कॉस आएगा एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेन्यूज एंड तोआ टैन आएगा ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। ठीक है, हमको किसका फाइंड करना है? पहले हमको टी का पूछा है तो हम साइन टी लिखेंगे तो opposite side of angle T आएगा। ठीक है, वैसे ही कॉस टी फाइंड करेंगे तो यहाँ पे एडजेसेंट साइड किसका आएगा? एंगल टी का। ये एंगल टी का ये वाला साइड एडजेसेंट है और ये उसके सामने वाला है अपोजिट, और ये तो हाइपोटेन्यूज स्टैंडर्ड है, सबके लिए हाइपोटेन्यूज वही होता है, राइट एंगल ट्रायंगल में एक ही हाइपोटेन्यूज होगा। फिर जब टैन टी पूछा है तो अपोजिट साइड कौन सा? एंगल टी का, एडजेसेंट साइड भी एंगल टी का। ठीक है, तो साइन टी में क्या आ जाएगा? Opposite side of angle T, opposite कौन है? ये एस यू, तो यहाँ पे लिख दिया एस यू अपॉन हाइपोटेन्यूज कौन है? हाइपोटेन्यूज है अपना टी यू, तो यहाँ पे लिख दिया टी यू। एस यू का वैल्यू क्या है देखो, एस यू है अपना ट्वेल्व एंड टी यू है अपना थर्टीन, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। वैसे ही आप लोग कॉस टी टैन टी निकाल लेंगे, क्या मिलेगा? ऐसे आ जाएगा, कॉस टी आ जाएगा टी एस, ये वाला T S upon T U, तो वैल्यू आ जाएगा five upon thirteen. And tan T क्या मिलेगा? टैन टी आ जाएगा अपोजिट मतलब ट्वेल्व एंड एडजेसेंट मतलब फाइव, तो ट्वेल्व अपॉन फाइव। आ गया समझ में? अब ऐसे ही हम लोग को इसका रेशियो भी निकालना है यू का। ठीक है, कैसे निकालेंगे? सेम फॉर्मूले यूज करके, लेकिन ये ऑपोजिट और एडजेसेंट चेंज हो जाएगा। ये टी के हिसाब से था ना, अभी हम लोग यू के हिसाब से करेंगे। अब देखो ये एंगल यू के लिए बाजू वाला साइड ये होगा एडजेसेंट, इसलिए उसके बाजू में ए लिख दिया, और सामने कौन है, ऑपोजिट कौन है, टी एस। ठीक है, हाइपोटेन्यूज तो सेम रहेगा। तो साइन एंगल यू निकालना है तो मैं क्या लिखूंगा, opposite side of angle U, okay, upon hypotenuse, because SOHCAHTOA में देखो sine is opposite upon hypotenuse, opposite कौन सा, वो एंगल का जिसका साइन पूछा है। अभी opposite side of angle U कौन है, देखो एंगल यू के ऑपोजिट है टी एस, तो यहाँ आ जाएगा equal to T S upon hypotenuse क्या है, हाइपोटेन्यूज है अपना टी यू, तो यहाँ पे लिख दिया टी यू। क्या है टी एस का वैल्यू फाइव एंड टी यू का वैल्यू है थर्टीन। आया समझ में? ऐसे ही आप लोग कॉस और टैन निकालो, ऐसे आ जाएंगे हर एक रेशियो। ये तीन रेशियो हमने टी के निकाले एंड ये रेशियो हमने यू के निकाले। दूसरी बार डायग्राम बनाया था मैंने इरेज कर दिया क्योंकि अभी ये डायग्राम दिख रहा है ना, तभी वो दिख नहीं रहा था इसलिए मैंने वापस से दिखाया था। आया समझ में? दो साइड दिए थे क्वेश्चन में, पाइथागोरस यूज करके हमने तीसरा साइड निकाला, तीन साइड मिल गए। उसके बाद मैं ये राइट एंगल ट्रायंगल में कोई भी Trigonometric Ratios निकाल सकता हूँ, कोई भी, क्योंकि तीनों साइड मुझे पता है। ओके, वीडियो पॉज करके एक बार देख लो।
आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन थ्री में दिया हुआ है, in right angle triangle Y X Z angle X is equal to 90 degree, ये 90 डिग्री दिया हुआ है यहाँ पे। X Z is equal to 8 centimetre, X Z के बाजू में देखो 8 लिख दिया है already. Y Z equal to 17 centimetre, Y Z is 17 centimetre. Find sine Y cos Y tan Y, इसका ratios, and sine Z cos Z tan Z, इसका रेशियोज। प्रीवियसली जो क्वेश्चन दिया था सेम वैसा ही है, इसमें भी देखो एक साइड मिसिंग है। ये एक साइड कैसे निकालेंगे हम लोग? पाइथागोरस यूज करके। तो पाइथागोरस यूज करके ये साइड निकालो, फिर आप ये Trigonometric Ratios इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। आप लोग वीडियो पॉज करो, ये क्वेश्चन खुद से सॉल्व करो, ये प्रैक्टिस के लिए दिया हुआ है, ठीक है। फिर कंपेयर करो जो मैंने किया उससे, बैठ के इंतजार मत करो कि पूरा सोल्यूशन आएगा हम देख के करेंगे, बिना देखे करना है, फिर चेक करना है, ठीक है। प्रैक्टिस जरूरी है। ऐसे आ जाएगा पूरा सोल्यूशन। हम लोगों ने पहले पाइथागोरस यूज करके ये वाला साइड फाइंड किया एक्स वाई, जो मुझे मिल गया 15, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया 15। अब मुझे तीनों साइड पता है, तीनों साइड पता है तो मैं कोई भी Trigonometric Ratios निकाल सकता हूँ। मुझे सिर्फ SOHCAHTOA यूज करके वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है, ठीक है। SOHCAHTOA यूज करके ये सब निकाल लिया, फिर वैल्यूज डाला, उसका वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके हमने फाइनल आंसर निकाल लिया। वीडियो पॉज करके कंपेयर करो आपने कहाँ पे मिस्टेक किया है। ओके, नेक्स्ट करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में दिया हुआ है in right angle triangle L M N, right angle मतलब एक angle 90 degree, if angle N is equal to theta, ये एंगल एन है उसका नाम थीटा दे दिया है, angle M equal to 90 degree, ये वाला एंगल देखो 90 डिग्री लेबल किया हुआ है, कॉस थीटा आपको दिया है 24/25, find sine theta and tan theta. अच्छे से याद करो ये हमने कब देखा था। ऐसे क्वेश्चंस आप लोगों ने ऑलरेडी सॉल्व किए हैं Practice Set 8.2 में, लेकिन इस तरह नहीं दिए थे, थोड़ा अलग तरीके से दिया था। बताऊं कैसे? ऐसे क्वेश्चंस थे Practice Set 8.2 में, पूरा टेबल दिया हुआ था, याद है, बहुत सारे वैल्यूज। उसमें एक क्वेश्चन ऐसा था, देखो कॉस थीटा का वैल्यू दिया है, sine theta and tan theta पूछा है। देखो कॉस थीटा का वैल्यू दिया है, sine theta and tan theta पूछा है, कोई डिफरेंस नहीं है, सेम वैसे ही सॉल्व करना है। क्या यूज करते थे इसमें हम लोग? ये कॉस थीटा का रेशियो यूज करते थे, SOHCAHTOA से कॉस थीटा निकालते थे, फिर हम लोग रेशियो एंड प्रोपोर्शन में के, के मेथड बोलते हैं जिसको, के यूज करते थे, फिर के यूज करके हम लोग दो साइड में से तीसरा साइड निकालते थे। खुद से हो पाएगा कि करके बताऊं पूरा? ट्राई करो एक बार खुद से, फिर मैं बताता हूँ। बहुत ही सिंपल है, आपको आ जाएगा। देखो यहाँ पे कॉस थीटा आया 24/25, क्वेश्चन में दिया हुआ है, बट कॉस थीटा तो एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है। सो का तो याद है, सो का, का मतलब C, cos adjacent upon hypotenuse. Adjacent क्या है? एडजेसेंट ये थीटा के लिए है ये एम एन, तो मैंने लिख लिया एम एन, एंड हाइपोटेन्यूज क्या है एल एन, तो हाइपोटेन्यूज लिख लिया एल एन।
बट क्वेश्चन में दिया है कॉस थीटा का वैल्यू 24 अपॉन 25। तो देखो कॉस थीटा का value M N upon L N भी है, कॉस थीटा का वैल्यू 24 अपॉन 25 भी है। तो मैं कॉस थीटा के बाजू में इक्वल टू लिख के 24 अपॉन 25 लिख सकता हूँ। अब देखो एम एन के सामने 24, एल एन के सामने 25, इसका मतलब ऐसा होता है क्या M N equal to 24, L N equal to 25? नहीं, Practice Set 8.2 में मैंने ऐसे 9 प्रॉब्लम्स आपको करवाए थे। इसका मतलब रेशियो है, ये इक्वल टू नहीं है खुद पूरा। तो एम एन अगर मुझे लिखना है तो मैं लिख सकता हूँ M N equal to 24 के एंड एल एन लिखना है तो L N equal to 25 के। एल एन के सामने 25 है ना। अब मुझे दो साइड्स पता है, M N and L N. देखो एम एन पता है, एल एन पता है। ये राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस लगा के एल एम फाइंड कर सकते हैं ना। तो हम लोग L N square equal to L M square plus M N square करेंगे। एल एन स्क्वायर क्या आया, हाइपोटेन्यूज है, ठीक है। तो वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, एल एन कितना आया, एल एन देखो 25 के दिया हुआ है एंड एम एन कितना दिया हुआ है 24 के। तो यहाँ पे मिलेगा 25 के the whole square equal to L M square plus 24 के द होल स्क्वायर। ये एल एम स्क्वायर का वैल्यू चाहिए मुझे, इसलिए उसको अकेला रख दिया इधर और ये 24 के द होल स्क्वायर को वहाँ पे शिफ्ट किया, वहाँ पे शिफ्ट किया तो प्लस क्या हो जाएगा, माइनस। अब ये कौन से फॉर्म का क्वेश्चन हो गया, देखो A square minus B square, उसका फॉर्मूला क्या है, A plus B A minus B. A के जगह पे क्या था 25 के एंड बी के जगह पे 24 के, तो आ गया 25 के प्लस 24 के, 25 के माइनस 24 के। राइट साइड में तो एल एम स्क्वायर ही है। 25 के प्लस 24 के होता है 49 के एंड 25 के माइनस 24 को होता है 1 के। क्या आ जाएगा, 49 इंटू वन हो जाएगा 49, फिर के इंटू के हो जाएगा के स्क्वायर। तो 49 के स्क्वायर इक्वल टू आ गया एल एम स्क्वायर। इसको मैं लिख सकता हूँ सेवन के द होल स्क्वायर, बिकॉज देखो ना सेवन का स्क्वायर होता है 49, के का स्क्वायर होता है के स्क्वायर, लिख सकता हूँ। तो देखो स्क्वायर के जगह पे स्क्वायर, एल एम के जगह पे सेवन के, तो एल एम का वैल्यू क्या आ गया सेवन के। अब मेरे पास एल एम है, एल एन है, एम एन है, तीनों साइड्स है। देखो L M, L N, M N तीनों साइड है। अगर मेरे पास तीनों साइड है तो मैं साइन थीटा टैन थीटा निकाल सकता हूँ ना, कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो निकाल सकता हूँ। अगर मेरे पास राइट एंगल के तीनों साइड्स है तो मैं कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो निकाल सकता हूँ। तो साइन थीटा टैन थीटा कैसे कैलकुलेट करेंगे, SOHCAHTOA में पता है ना आपको। चलो तो SOHCAHTOA से साइन थीटा टैन थीटा निकालो। तो यहाँ पे मैंने साइन थीटा लिख दिया opposite upon hypotenuse, so S O H होता है ना, O H, and tan theta TOA, tan theta opposite and adjacent, ठीक है। तो अपोजिट साइड ऑफ थीटा क्या है, ये थीटा है, इसके अपोजिट साइड ये है एल एम, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया एल एम, और हाइपोटेन्यूज क्या है, हाइपोटेन्यूज है एल एन, तो यहाँ पे आ गया एल एन। एल एम का वैल्यू क्या है, एल एम का वैल्यू है सेवन के एंड एल एन का वैल्यू है ट्वेंटी फाइव के, तो मुझे मिलेगा सेवन के अपॉन ट्वेंटी फाइव के, के के कट हो जाएगा, क्या मिला सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव। वैसे ही टैन थीटा का वैल्यू क्या आएगा, tan theta is opposite upon adjacent, opposite क्या है एल एम, एडजेसेंट है एम एन, तो यहाँ पे लिख देते हैं एल एम और एम एन।
एल एम क्या है सेवन के एंड एम एन है ट्वेंटी फोर के। कट करो, यहाँ पे देखो के के कट, आपको मिल गया सेवन अपॉन ट्वेंटी फोर। तो आपको मिल गया साइन थीटा का वैल्यू एंड tan थीटा का वैल्यू। तो यहाँ पे मैंने ये सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव लिख दिया साइन थीटा का वैल्यू एंड tan थीटा का क्या आया था सेवन अपॉन ट्वेंटी फोर। तो ये अपना फाइनल आंसर हो गया दोनों का। नेक्स्ट क्या पूछा है, नेक्स्ट उसने पूछा है साइन स्क्वायर थीटा। हमने साइन थीटा निकाला है तो साइन स्क्वायर थीटा तो सीधा स्क्वायर करके आ जाएगा, easy. Cos square theta, cos theta already दिया हुआ है तो इसको स्क्वायर करेंगे तो मुझे कॉस स्क्वायर थीटा मिल जाएगा। चलो जल्दी से स्क्वायर करते हैं। ऐसे लिखेंगे साइन स्क्वायर थीटा मतलब होता है sine theta the whole square. ये मैंने आपको Practice Set 8.2 में कितनी बार कराया हर एक प्रॉब्लम में, याद है ना। सिर्फ साइन का स्क्वायर नहीं होता, पूरे साइन थीटा का स्क्वायर होता है, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं। साइन थीटा का वैल्यू क्या है, देखो सेवन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा seven upon twenty five. Sine theta के जगह पे सेवन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव डाला, स्क्वायर तो ऊपर आएगा ही, तो ये ऊपर स्क्वायर डाल दिया। सेवन का स्क्वायर क्या होता है फोर्टी नाइन एंड ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर होता है सिक्स ट्वेंटी फाइव। तो ये आ गया इसका answer. Cos square theta is equal to, same way में देखो cos square theta is cos theta the whole square. Cos theta का वैल्यू क्या है, सिर्फ इसका वैल्यू हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है ट्वेंटी फोर अपॉइंट ट्वेंटी फाइव। देखो तो मैंने यहाँ पे लिख दिया कॉस थीटा के जगह पे twenty four upon twenty five the whole square तो आएगा ही ना, क्योंकि सिर्फ cos theta twenty four upon twenty five है, स्क्वायर तो ऊपर दिया ही है। ट्वेंटी फोर का स्क्वायर होता है five hundred and seventy six and twenty five का स्क्वायर क्या है, twenty five into twenty five is six hundred and twenty five. Okay, तो आपको साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू भी मिल गया, कॉस स्क्वायर थीटा का भी वैल्यू मिल गया, तो अपना काम हो गया। तो ये आ गया हमारा पूरा सोल्यूशन। सिंपल है बच्चों, याद रखना है ये फोर्थ क्वेश्चन थोड़ा अलग फॉर्म में दिया है, ये 8.2 के फर्स्ट क्वेश्चन जैसा ही है एग्जैक्टली। ये बाजू में ट्रायंगल बना के उल्टा तुमको डरा दिया। 8.2 के फर्स्ट क्वेश्चन में सिर्फ टेबल दिया हुआ था, ट्रायंगल दिया था क्या? नहीं दिया था। तो सेम वे में ही सॉल्व किया। मेथड में कोई भी डिफरेंस है क्या? देखो हम लोगों ने रेशियो एंड प्रोपोर्शन यूज किया यहाँ पे के मेथड वाला, करेक्ट, वो यूज करके हमने थर्ड साइड निकाल लिया। फिर हमारे पास तीनों साइड आ गई ना, तीनों साइड आ गई तो आप लोग कोई भी Trigonometric Ratios कैलकुलेट कर सकते हैं। आया समझ में? वीडियो पॉज करके एक बार देख लो। नेक्स्ट करते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में दिया है फिल इन द ब्लैंक्स, और फर्स्ट क्वेश्चन दिया है sine twenty degree equal to cos blank. मतलब किसका रिश्ता है, साइन और कॉस के बीच में क्या रिश्ता है वो पूछा है। याद है साइन और कॉस के बीच में क्या रिश्ता है? ये लेक्चर शुरू करने के पहले मैंने आपको सिखाया था, ये सिखाया था ना मैंने आपको, sine theta is equal to cos of ninety minus theta and cos theta is equal to sine of ninety minus theta. देखो यहाँ पे थीटा नाइन्टी माइनस थीटा, अगर साइन है तो कॉस बन जाएगा, कॉस है तो साइन बन जाएगा। टैन में कैसा था, tan theta multiplied by tan ninety minus theta is equal to one. तो फर्स्ट क्वेश्चन दिया है sine twenty degree equal to cos, मतलब साइन इक्वल टू कॉस ये वाला दिया हुआ है। तो मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, sine twenty degree is equal to cos of, सिर्फ इसको देखो, देखो 20 डिग्री क्या है थीटा के सामने, अगर ऐसा है तो कॉस 90 माइनस थीटा के जगह पे क्या लिख सकता हूँ मैं, 20 डिग्रीज, तो मुझे मिलेगा 90 माइनस 20 डिग्रीज। ये कहाँ से आया, हम लोगों को रीज़न लिखना पड़ेगा यहाँ पे, because sine theta is equal to cos of 90 minus theta. तो ये बाकी का जो पार्ट है मैं इरेज कर रहा हूँ, ये पूरा यूज नहीं हो रहा ना। अब इसको सॉल्व करो, cos of 90 minus 20, 90 minus 20 क्या होता है, 70, तो यहाँ पे लिख दो equal to cos of 70 degree, तो यहाँ पे आ जाएगा 70 डिग्री। सिंपल है ना, बस इतना ही है आंसर। वीडियो पॉज करके देख लो एक बार। चलो नेक्स्ट करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन दिया है tan 30 degree into tan of something equal to 1। याद करो अभी मैंने आपको एक प्रॉपर्टी सिखाया, क्या था प्रॉपर्टी? यहाँ पे देखो tan theta into tan of 90 minus theta equal to 1, tan theta into tan of 90 minus theta. तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ we know that tan of theta multiplied by tan of 90 minus theta equal to 1। यहाँ पे देखो थीटा के जगह पे क्या है, 30 डिग्री। देखो बाकी सब सेम है, tan theta multiplied by tan something, tan something multiplied by tan something equal to 1 equal to 1, सब कुछ सेम है। तो थीटा के जगह पे मैं क्या डाल रहा हूँ, 30 डिग्री, तो लिख देते हैं here theta is equal to 30 degree. तो क्या मिलेगा, देयरफॉर tan, ये थीटा के जगह पे क्या आएगा, 30 degree multiplied by tan 90 minus theta. Theta क्या है, थीटा की जगह पे 30 डिग्री है, तो 90 माइनस 30 लिखो यहाँ पे, मुझे मिलेगा 90 माइनस 30 इक्वल टू 1। ये जो नीचे का पार्ट है वो इरेज कर रहा हूँ मैं, तो ये क्या आ जाएगा, देयरफॉर tan 30 तो tan 30 रहेगा इंटू tan 90 माइनस 30 क्या होता है, 90 माइनस 30 होता है 60 डिग्री। तो यही है ना क्वेश्चन में, देखो यही पूछा है, tan 30 into tan of something equal to 1, tan 30 into tan of something, something के जगह पे क्या है 60 डिग्री, तो यहाँ पे हम लोग आंसर लिख देंगे 60। आया समझ में? ये भी सिंपल था। थर्ड क्वेश्चन दिया है cos 40 degree equal to sine of something. अभी आपको कॉस और साइन का रिश्ता पता है, ये आपको खुद से सॉल्व करना है, खुद से सॉल्व करो, वीडियो पॉज कर दो, फिर मैंने जो किया उससे कंपेयर करो, चेक करो कि आपका राइट है कि नहीं। तो we know that cos theta is sine of 90 minus theta. Theta की जगह पे क्या है देखो यहाँ पे 40 डिग्री, तो थीटा की जगह पे 40 डाला, तो ये थीटा के जगह पे भी 40 डालेंगे, तो 90 माइनस 40 आ जाएगा 50। तो क्या मिला, cos 40 is equal to sine 50 degree. तो यहाँ पे क्या भर देंगे, यहाँ पे हम लिख देंगे 50 डिग्री।
बहुत ही सिंपल था लास्ट का तीन प्रॉब्लम। वीडियो पॉज करो और देख लो एक बार। तो बच्चों यहाँ पे हमारा Problem Set 8 खत्म होता है। इसमें हम लोगों ने क्वेश्चन 1 2 3 4 5 सब सॉल्व कर लिए। इसके पहले के वीडियोस में मैंने Practice Set 8.1 एंड Practice Set 8.2 भी सॉल्व कर दिया है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो जल्दी से जाके देख लीजिए ताकि आपको पूरा Trigonometry अच्छे से समझ में आ जाए। ये सारे वीडियोस देखने के बाद आपको समझ में आएगा लोग खामखा Trigonometry से डरते हैं। ये सबसे ईजी टॉपिक है, सबसे ज़्यादा स्कोरिंग टॉपिक है, इससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। पूरा फॉर्मूले बेस्ड है और हर एक फॉर्मूला का डेरिवेशन मैंने आपको कराया है। अगर आप फॉर्मूला भूल भी गए गलती से तो आपको डेरिवेशन तो आता है, तो आप डेरिवेशन यूज करके कर सकते हैं, है ना। तो बिल्कुल भी Trigonometry से डरना नहीं है, हर एक क्वेश्चन 2-3 बार सॉल्व करना है ताकि फॉर्मूला याद हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा Trigonometry का चैप्टर खत्म होता है। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करें, इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Trigonometry से डर न लगे। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम सारे प्रैक्टिस सेट के डिटेल्ड सॉल्यूशंस ऐसे ही अपलोड करते रहेंगे। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहे और आप कोई भी इंपॉर्टेंट लेक्चर्स मिस ना करें। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा या फिर आपके कोई सुझाव या सजेशंस हैं तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। Thank you so much for watching this video.